Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे, यदि आप गणेश की मूर्ति घर ला रहे हैं तो किस ओर सूंड की गणेश मूर्ति घर लाए, जानिए इस वीडियो में। भाद्रपद की शुक्ल चतुर्थी तिथि के दिन भगवान गणेश का जन्म हुआ था। इस बार ग्यारह दिवसीय गणेश उत्सव सात सितंबर दो हज़ार चौबीस शनिवार से शुरू हो रहे हैं। आइए जानते हैं किस ओर सूंड की वाली गणेश की मूर्ति लानी चाहिए और स्थापना कैसे और किस प्रकार से करनी चाहिए। गणेश जी की बाईं सूंड वाली मूर्ति को स्थापित करना गृहस्थों के लिए शुभ माना गया है। बाईं सूंड के गणेश जी को वाममुखी और विघ्न विनायक गणेश जी कहते हैं। गणेश जी की दाईं सूंड वाली मूर्ति को किसी विशेष कार्य की सिद्धि के लिए स्थापित करते हैं। दाईं सूंड वाले गणेश जी की मूर्ति को दक्षिणाभिमुखी और सिद्धि विनायक गणेश जी कहते हैं। एकदम सीधी सूंड के गणेश जी की उपासना सन्यासी मोक्ष प्राप्ति हेतु करते हैं। गणेश स्थापना के शुभ मुहूर्त। गणेश जी का जन्म मध्याह्न काल में हुआ था, इसलिए इसी समय में स्थापना करना शुभ माना जाता है। दिन के दूसरे पहर को मध्याह्न काल कहते हैं। मध्याह्न काल सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर बारह बजे के बीच रहता है। इसके बाद अपराह्न समय लग जाता है। सात सितंबर दो हज़ार चौबीस को गणेश पूजा स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर चौबीस मिनट से दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट तक। सर्वसिद्धि योग दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट से अगले दिन सुबह छः बजकर तीन मिनट तक रहेगा। रविवार योग सुबह छः बजकर दो मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। कैसे करें गणपति मूर्ति की स्थापना? मंगल प्रवेश के बाद जहां उन्हें स्थापित किया जाएगा उस जगह की सफाई करके उसे पूजा के लिए तैयार किया कीजिए। उत्तर दिशा या ईशान कोण को अच्छे से साफ करके कुमकुम के स्वास्तिक बनाए और हल्दी से चार बिंदी लगाए। फिर एक मुट्ठी अक्षत रखे और इस पर छोटा बाजोट चौकी या लकड़ी का एक पाटा रखे। पाटे पर लाल या पीले या केसरिया रंग का सूती कपड़ा बिछाए। चारों ओर फूल और आम के पत्तों से सजावट कीजिए और पाट के सामने रंगोली बनाइए। तांबे के कलश में पानी भरकर उस पर नारियल रखे। आसपास सुगंधित धूप, दीप, अगरबत्ती, आरती की थाली, आरती पुस्तक, प्रसाद आदि पहले से रख ले। इसके बाद गणेश जी एवं अंबिका यानी सुपारी में मोली लपेटकर को स्थापित करने से पूर्व ओम पुंडरीकाक्ष वाला मंत्र बोलकर आह्वान कीजिए। फिर स्थापना के दौरान यह मंत्र बोले, गजानन भूत गणादि देव संति वाला पूरा मंत्र बोले। अब परिवार के सभी सदस्य एकत्रित होकर ओम गण गणपते नमः का उच्चारण करते हुए प्रतिमा को पाट पर विराजमान करें और गणपति बापा मोरिया का जय घोष करें। अंत में गणेश जी की विधिवत पूजा करके आरती करें और प्रसाद बांट दें। गणेश मूर्ति स्थापना के नियम। नंबर एक, मिट्टी की बैठी हुई जनेऊधारी मूर्ति स्थापित करें जिसकी सूंड बाईं ओर हो, साथ में मूसक भी हो। नंबर दो, मूर्ति को घर की उत्तर दिशा ईशान कोण में ऐसे स्थापित करें कि मुख पश्चिम की ओर रहे।
नंबर तीन, लकड़ी के पाट पर लाल या पीले वस्त्र बिछाकर मूर्ति को स्थापित करना चाहिए। नंबर चार, एक बार गणेश मूर्ति को जहाँ स्थापित करते फिर विसर्जन तक उसे हिलाना नहीं चाहिए। नंबर पाँच, गणेश जी की स्थापना कर रहे हैं तो विसर्जन तक प्रतिदिन सुबह शाम पूजा आरती करें और भोग लगाए। नंबर छः, गणपति स्थापना के दौरान अपने मन में बुरे विचार, बुरे भाव नहीं लाने चाहिए और ना ही कोई बुरे कार्य करने चाहिए। नंबर सात, गणेश स्थापना के दौरान घर में किसी भी प्रकार का तामसिक भोजन न बनाए, सात्विक भोजन करें। नंबर आठ, स्थापना के बाद गणपति जी की विधिवत विधान से पूजा आरती करें और फिर सा और फिर बाद में प्रसाद वितरण करें। जय श्री गणेशाय नमः। ओके गाइज, I hope जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.